असलाम वालेकूम कैसे हैं मेरे सारे प्यारे व्यूवर्स आज मैं लेकिया हूँ चिकिन चीज मैकरूनी सेंविच जी आपको मज़ा आ जाएगा जरूर बनाईएगा तो चलते हैं रेसिपी की तरफ यह मैकरूनी मैंने बॉयल की है थोड़ी सी काली मिर्च और नमक डाल के व हमारे पास कैचिप है और यह चीकन ब्रेस्ट है स्राइसेज है वए पास और यह चिटर चीज़ और मॉज़र की इसको दोनों को मैंने और इस तरीके से हम चिकन को मिक्स करते जाएंगे और सब वन बाई वन डालते जाएंगे तो सबसे पहले सोया सॉस एक चमच चिली सॉस एक चमच हमने विनेगर डाला है और एक चमच हमने ओस्टर सॉस डाला है अब इन सब को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिएगा बहुत बहुत तेस्टी बनता है और बच्चों के लिए तो बहुत अची चीज है इस तरीके से हमने इसको मिक्स किया है अची तरीके से अब हम 1 टेबल स्पून नमक की डालेंगे, सॉल्ट की और 1 टेबल स्पून हम ब्लैक पैपर डालेंगे, क्रॉस्ट वाली होनी चाहिए, फिर इसको अच्छी तरीके से मिक्स करते जाएंगे, बहुत अच्छा बनता है, बहुत जाके वाला बनता है और यहां पे हमने लिया है चिल्ली गालिक, टमाटर केचप का जो पेस्ट आता है चिल्ली गालिक का, वो हमने एड कर लिया है इसमें अच्छी तरीके से, अब हम इसमें डालेंगे, हमारी जो मैक्रीमी परी भी थी, वोयल्ड वो हम इसमें एड करते जाएंगे, अच्छी तरीके से इसको मिक्स का अखना बहुत मज़ाता है बहुत टेस्टी बनता है बहुत यब यंवी डिलीशिव यह इसके बाद हमने MIX हर्ब की 1 टेबली स्पून हमने प्रिस को मिक्स करते जाएंगे और इसके बाद हम ढाल में ऐसमें एक चोटी कंटोरि म्यूनिस की और मौनस में अड़कर दश्वा यहां पर यह चीज हमारे में करनेे के बाद बिलकुल रट जानेAK बहुत अच्छा बनता है अब यकीन ने करेंगे आपको मज़ा आजाएगी अब यह स्लाइस जो मैंने लिये थे इसको साइडों से हमने इसको काट दिये और फिर हमने एक माइक्रोवेव कोई भी आपके पास भरतन हो वह आपने लीजे और इसमें सबसे पहले हम इसमें कैचप लगाएंगे और फिर हम यह जो शेट कीवी चीज थी मॉजरेला और चैटर चीज दोनों को हम इसमें एड करते जाएंगे इसके बाद हम इसमें ओपर लगाएंगे डालेंगे मैकरोनी जो हमारा यह पेस्ट बनके रेडी हुआ था और फिर हमने ओपर टमेर कैचप थोड़ा सा और डाल दिया इसमें और फिर चीज डालेंगे इसी तरीके से दोनों सैन्विजिस को रेडी करेंगे इसके बाद हम इसके ओपर स्लाइस लगाएंगे बहुत अच्छा बनता है और बिल्कुल नई चीज होगी आप लोग खाईएगा और फिर बनाएगा अपने महमानों को भी खिलाएगा बच्चों को खिलाएगा बहुत अच्छा लगता है हेल्दी चीज है अब इसके बाद फिर हम उपर हम कैचप लगाएंगे थोड़ा थोड़ा लगाना है क्यूंकि हमने अंदल भी अल्रीडी कैचप लगाया है इसलिए हमें सिर्फ थोड़ा सा ही उपर लगाना है फिर हम चीज का एक फिर ये इस तरीके से चीज लगाएंगे हम और फिर हम माले पास एक शिमला मिर्श थी तो उसको हमने राउंड काट लिया है इस तरीके से फिर हमने इसके उपर स्टेप बाई स्टेप रखा है और फिर हम अब इसको माइक्रोवेव में डालेंगे दो मिनिट के लिए हमें स्टेप इसको जब तक लिट देनी है जब तक ये चीज हमारी मेल्ट ना हो जाए आप देखें कैसा लगा मेरा ये सैंविच आपको मेरे को कॉमेंट वाक्स में जबर बताईएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा फिर मिल्स ने एक नई रसिपिक के साथ जब तक के लिए अल्ला हाफिज